इंफ्रारेट से आकाश कंगा ऐसी दिखती है इसकी हर डॉट एक तारा है जो चमक नहीं रही वो भी इसमें कितने तारे होंगे कितनी दुनियाएं होंगी और कितनों पर सिंद्ध की आबाद होगी इस तस्वीर में हम कहां है वो पीछे को छूटता बाहरी हिस्सा दिख रहा है न हमारी प्रिथ्वी मही है आकाश कंगा के केंदर से 30,000 प्रकाश वर्ष दूर मिलकी वे आकाश कंगा कॉसमोस में हमारे पते की तीसरी लाइन है इस वक्त हम अपने घर से एक लाख प्रकाश वर्ष दूर आ चुके है यानि धरती से रोशनी को हम तक पहुशने में एक लाख साल लग जाएंगे जबकि रोशनी की रफ़तार सबसे तेज होती है ये एंडरॉमेडा का ग्रेट स्पाइरल है हमारे पडोस की आकाश कंगा इन दो बड़ी गालेक्सीज और आसपास की छोटी गालेक्सीज को कहते हैं लोकल क्रूप यहां से तो हमें अपनी गालेक्सी नजर तक नहीं आ रही यह हजारों बर्गो सुपर क्लस्टर में से एक है यहां से देखने पर जो भी हमें नजर आ रहा है छोटी से छोटी डॉट भी सब आकाश कंगा है हर आकाश कंगा में अर्बों सूर्य और ना मालूम कितनी दुनियाएं होंगी इसके बावजूर यह बर्गो सुपर क्लस्टर पूरी स्रिष्टी का एक बहुत ही छोटा सा हिस्सा है